अगर हम थोड़े छोटे छोटे से इस तरीके से काम करके और अपने टाइम को और अपने पैसे को मैनेज कर लेना तो बहुत अच्छा होता है। तो मैं कोशिश करती हूँ जिस तरीके से अपने घर को मैनेज करने का, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ। I hope आपको ये टिप ज़रूर पसंद आएंगी, क्योंकि जब हम इस तरीके से करते हैं तो हमारा बहुत सारा पैसा और समय दोनों बचता है।
हे गाइस, welcome है आप सभी का आपके अपने चैनल अपना संसार में। मैं हूं आपकी दोस्त नेहा सिंह और हाजिर हूं आज की वीडियो लेकर के। वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी क्योंकि आज मैं कुछ ऐसे छोटे छोटे से टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसे कि आपको भी मेरी तरह थोड़ी सी आसानी होगी घर के काम निपटाने में। तो चलिए देखते हैं वीडियो में, वीडियो में क्या है। पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा और नए आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा।
तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एक ऐसा organiser जिससे कि हमारे पैसे की बचत ही नहीं होगी, बल्कि बारिश में हमारे बहुत सारा काम जो है ना वो भी पेंडिंग में जो लटका रहता है, जिससे हमारा घर भी बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, वो भी नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को देखते हैं और क्या बनाने जा रही हूँ इन दो पाइप से। ये पाइप जो हमारे घर में बेकार पड़े रहते हैं, आज मैं इसी का यूज़ करूँगी। और यहाँ पर मैंने कुछ स्ट्रिप्स कट कर ली है अपने दुपट्टे से, सूट से, साड़ी से, ये जो भी कपड़ा हो ना उससे आप कर लीजिए। तो बस मैंने इसको देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा मोटाई में कट कर लिया है और मैं इनको बांधूंगी। अब इससे ना हमारा घर बहुत ही बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज रहेगा और हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो होता है कपड़े सुखाने का। जी हाँ, मैं इसको एक स्टैंड बनाने जा रही हूँ जिसमें हम ढेर सारे कपड़े सुखा पाएंगे और बिना किसी मेहनत के। और हम हमें ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा हमारा जगह लेगा। अब हम कितने सारे organiser ख़रीदें जिससे कि हम, अगर आप फ्लैट में रहते हो या आपका घर छोटा है तो आप कपड़े कहाँ सुखाओगे। बारिश होती है, कपड़े तो डेली धुले जाते हैं और उनको सुखाना भी ज़रूरी होता है, लेकिन उन्हें फैलाए कहाँ सूखने के लिए। अगर समेट करके रख देते हैं तो कपड़े में फंगस लग जाएगा, ख़राब हो जाएंगे, बदबू आने लगेगी। तो उन्हें फैलाने के लिए अब हमें ढेर सारे स्टैंड खरीदने पड़ते हैं। तो जगह भी उतनी होनी चाहिए ना कि जहाँ पर हम स्टैंड रख सकें। तो क्यों ना कुछ इस तरीके का बेकार पड़ा हुआ चीज़ से अगर कोई organiser बना लेते हैं तो ये हमारा पैसा भी बचत होगा और हमारा काम भी हो जाएगा। तो बस मैं कुछ इस तरीके से इसको बांध रही हूँ। देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पे बांध रहे हैं, तो बस इसी तरीके से इसको बांधना है और पूरे में एक तरफ से बांधते हुए चले जाना है। तो कुछ इस तरीके से देखिए मैंने एक तरफ को बांध लिया है। अब चलिए हम दूसरी तरफ को बांधते हैं। तो ये भी हमें दूसरी तरफ भी इसी तरीके से बस बराबर बराबर में नॉट लगानी है। ध्यान रखिएगा कि ऐसा ना हो एक छोटा हो जाए एक बड़ा हो जाए, हमें बराबर बराबर से ही नॉट लगानी है। कुछ इस तरीके से बस लगाते चले जाइए।
ये देखिए, बस टाइटली बांधिए, ऐसा ना हो कि आप ढीला सा बाँध दो और कपड़े डालो तो जब लोड पड़े तो कपड़ा सहित ये नीचे आ जाए। तो बस इसे मजबूती से बांधना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए पहले पूरे में बांध लेते हैं इस तरीके से। देखिए अभी हमारा ये बहुत ही बढ़िया सा organiser बन करके रेडी होगा, जिसमें हमने एक पैसे खर्च नहीं किए हैं, घर की चीज़ों से बनाया है। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है ना कि हमको जब यूज करना होगा तो हम इसे यूज करेंगे, और जब हमें इसकी नीड नहीं होगी तो हम समेट कर रख भी देंगे। तो ये देखिए मैंने पूरे में बांध दिया है और एक ये किस तरीके से बन कर के रेडी हुआ आप खुद देख सकते हो इसको। अब हम इसमें लगाएंगे, चारों तरफ से कुछ बांधेंगे। क्या चलिए इस यहाँ पर हमने ले लिया है, हमारे पास सुलेस पड़ी थी तो मैंने उसी को उठा लिया है। तो बस इस तरीके से मैं नॉट लगाऊंगी और इसमें बांध दूंगी। तो एक तरफ मैं इधर बांधूंगी, दूसरी तरफ मैं उधर बांधूंगी, दोनों तरफ से इसको बांधना है। तो बस इसी तरीके से आप इसको पूरे में बांध दीजिए। पहले दो इधर बांध दीजिए, फिर दो उधर बांधना है। तो ये देखिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ, अब इधर बांध लेना है। तो ये हमारा हैंगिंग के काम आएगा। हम जहाँ भी इसको हैंग करेंगे अच्छी तरीके से ये ऑर्गेनाइज होकर के हैंग हो जाएगा और हमें बहुत ज़्यादा स्पेस भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं यहाँ पे भूल गई थी, मुझे इसमें डालना था अभी चूड़ियाँ, तो इसके लिए मैं इसको फिर से खोलूँगी और उसके बाद में इसमें मैं डालूँगी चूड़ियाँ, क्योंकि जब मैं चूड़ी डाल दूँगी तो हैंग करने का एक बहुत ही बढ़िया सा एक बन जाएगा। तो यहाँ पर मैं सोच रही हूँ कौन सी ले लूँ, तो एक कोई पतली सी चूड़ी लेती हूँ जिससे कि अच्छी तरीके से, ये देखिए ये वाली ले लेते हैं तो ये अच्छा रहेगा, मेटल का है। तो मैं बस इसी को इसमें डाल करके और उसके बाद में फिर से नॉट लगा दूँगी। तो अब ये देखिए हमारा ये बन करके रेडी हो गया इस तरीके से। अब हम दूसरी तरफ भी इसी तरीके से बांध देंगे तो हमारा ये टूल बन करके रेडी हो जाएगा। तो दोनों तरफ से हमने इसको देखिए बांध दिया। अब ये जो हुक होता है ना, इसको हुक को लेना है और इस तरीके से फंसा देना है। अब चलिए हम इसको टांग कर आपको दिखाते हैं और कपड़े भी टांग कर दिखाते हैं। आपको ताजुब होगा कि इतने से देखिए किस तरीके से मैंने सारे कपड़े टांग दिए, बहुत सारे टांगे, जबकि अभी इसमें बहुत ज़्यादा स्पेस है। और देखिए बिल्कुल जगह नहीं लिया है, एक कोने में थोड़ी जगह में ये आराम से टंग गया है। तो ये बहुत ही बढ़िया सा टूल देखिए बन करके रेडी हुआ है। अब इसमें इतनी ज़्यादा, अभी देखिए यहाँ पे दो स्ट्रिप और पड़ी है, आप चाहो तो इसमें और बांध सकते हो और तमाम सारे कपड़े सुखा सकते हो। अब ना ये जगह घेरेगा, ना हमें बहुत सारे पैसे खर्च करके organiser लाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो है ना कमाल का आइडिया, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। और जब कपड़े सूख जाए तो इसको उठाइए और उठा करके रख दीजिए। तो ये बहुत ही कमाल का आइडिया है, ज़रूर ट्राई करिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो बरसात में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है आलू के सड़ने की। अब क्या करती हूँ मैं ना, यहाँ पर मैं लहसुन का इस्तेमाल करती हूँ और लहसुन को मैं इस तरीके से तोड़ करके डाल देती हूँ। अब इससे क्या होता है ना कि हमारा जो आलू होता है ना वो सड़ता नहीं, ख़राब नहीं होता है। और उसके बाद में यहाँ पर मैंने ये ले लिया है एक नेट, तो नेट लगा करके इस पर रख दूँगी, जिससे कि इस पर धूल मिट्टी भी नहीं जाएगी और आलू में हवा भी लगती रहेगी। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से। तो ये छोटा सा जुगाड़ है लेकिन है बहुत काम का, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। आलू जब भी ज़्यादा इकट्ठा लेकर के आइए तो बस थोड़े से लहसुन की कलियाँ इसमें तोड़ करके डाल दीजिए, आपका आलू लंबे समय तक स्टोर रहेगा और ख़राब भी नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो क्या होता है ना, जैसे जैसे बरसात शुरू होती है हमारे यहाँ लाइट भी जाना शुरू हो जाती है। अब दूध बेचारा क्या करे, उसको तो ख़राब होना ही है। अगर आपने गर्म कर दिया तब भी वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि उमस के साथ साथ जब गर्मी बढ़ती है तो दूध का ख़राब होना पक्का है। अगर आप कहीं बाहर चले गए हो और दूध फ्रिज में पड़ा हुआ है तब भी ख़राब हो जाएगा। तो चलिए एक बहुत ही सरल सा तरीका बताऊंगी जिससे कि आप पूरा पूरा दिन दूध रखे रहोगे और ख़राब भी नहीं होगा। तो यहाँ पर लेना है एक बड़ा सा बर्तन और उसमें डालना है ठंडा पानी। अगर आपके पास में फ्रिज का पानी है तो उसको डाल दीजिए। अब ये हो गया ना हमारा बहुत ही सरल और देसी वाला काम, जो हमारी दादी नानी क्या करती थी। अब दूध को उठाइए और रख दीजिए इस तरीके से। अब इसको आपको खुले में रखना है, किचन में ऐसे कहीं भी रख दीजिए जहाँ पर कि हवा आती रहे और खुला जगह हो। अब क्या करना है, बिल्कुल ऐसे ही नहीं छोड़ देना कि आपको ऐसे खुला ही छोड़ देना। अगर ऐसे खुला छोड़ देंगे तो इसमें मक्खी गिर सकती है, ख़राब हो सकता है, कुछ भी गिर सकता है। तो इसको हमें कवर भी करना है, लेकिन इस तरीके से करना है जिससे कि इसमें हवा आती रहे। तो क्या करना है जुगाड़, चलिए आपको ये भी दिखा देते हैं और बता देते हैं। अगर आप इस तरीके से करोगे ना तो आपका दूध पूरा का पूरा दिन रखा रहेगा और ख़राब नहीं होगा। तो हमें यहाँ पे लेना छन्नी, जो हम लोग आटा छानते हैं ना, वो एक छन्नी एक्स्ट्रा सभी के घर में ज़रूर होती है। तो बस उसको लेना और इस तरीके से ढक करके रख देना है। अब इसमें एयर जाती रहेगी और आपका दूध जो है नीचे से भी ठंडा रहेगा और ऊपर से एयर जाने से भी ठंडा रहेगा। तो आपका दिन दूध पूरा का पूरा दिन ऐसे रखा रहेगा और ख़राब नहीं होगा। बिजली आए या ना आए, दूध सुरक्षित है, क्योंकि इतनी महंगाई में अगर ख़राब जो हो जाता है तो बहुत तकलीफ़ होती है, क्योंकि पैसे बचाना हम महिलाओं का ही काम होता है। तो ये जुगाड़ ज़रूर आपको पसंद आएगा, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ। अगला टिप भी बहुत काम का है और आपको पसंद भी आएगा। तो क्या हुआ, मैं बनाने जा रही थी आलू की सब्ज़ी, तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ ये टिप शेयर ही कर दूँ। तो लहसुन प्याज आलू जो कुछ होता है मैं फटाफट सारी सब्जियाँ जो भी कट करती हूँ सब कट कर लेती हूँ। उसके बाद में मैं देखिए जैसे मैंने आलू को मसाले के साथ में डाल दिया इसको भूनने के लिए।
अब मैं इसको ऐसे ही नहीं छोड़ दूँगी, इसको अच्छी तरीके से भूनूँगी और मसाले भी अच्छी तरीके से पकेंगे। तो मैं यहाँ पर ढक दे रही हूँ। अब जब तक हमारी सब्ज़ी भुनेगी, मसाले पकेंगे, तब तक मैं ऊपर रख देती हूँ एक बर्तन में पानी। अब इसके भाप से, इसकी गर्मी से पानी भी गर्म हो जाएगा, हमारी सब्ज़ी भी भुन जाएगी और हमारी गैस की बचत भी होगी। तो ये मेरा तजुर्बा आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप इसको ट्राई करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अब मैंने ऊपर ही ढक दिया है जिससे कि और फ्लेम को सिम रखा है। अब देखिए इसमें पानी जो गर्म होगा वो आराम से गर्म होता रहेगा, सब्ज़ी धीमे धीमे भुनती रहेगी। तो चलिए दिखाते हैं आपको पानी कितना गर्म हो गया। ये देखिए पानी अच्छा खासा गर्म हो गया है और इससे भाप उठने लगी है। तो चलिए पानी को हटाते हैं और सब्ज़ी को देखते हैं। मतलब हमारा चार मिनट में सारा काम हो गया। और ये देखिए सब्ज़ी भी कितनी अच्छी भुन गई और मसाले भी कितनी अच्छी तरीके से भुन गए। तो हमारा हो गया ना डबल काम एक साथ। अब उठाइए पानी गर्मा गर्म सब्जी में डाल दीजिए, थोड़ा सा पकाइए और उतार दीजिए। जैसे कि आपकी सब्जी आधी तो पक चुकी है, आधी पकना बाकी है। तो I hope ये छोटा सा टिप था, लेकिन आपको पसंद भी बहुत आया होगा। पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अब चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट टिप भी बहुत कमाल की है। तो क्या होता है ना, जब हम लोग डस्टबिन में गार्बेज बैग लगाते हैं ना, तो क्या होता है सही से लगता नहीं है। और जब भी हम इस पर कुछ डालते हैं ना, तो ये बिल्कुल खुल करके तुरंत नीचे को आ जाता है। तो ऐसा क्या करें जिससे कि अच्छी तरीके से लग जाए और ये गिरे नहीं। तो इस तरीके से खुल जाता है देखिए, और सब्जी पता चलता है जो भी कूड़ा आप डालते हो वो बाहर की तरफ चला जाता है और पूरी की पूरी डस्टबिन गंदी हो जाती है। तो बहुत ही सरल सा मैं आपको तरीका बताऊंगी जिससे कि आपका गार्बेज बैग अपनी जगह पे सेट रहेगा और ये निकलेगा भी नहीं। तो लेना है उस इस तरीके से आप लोगों के घर में भी इस तरीके के पानी के कोल्ड ड्रिंक के ढक्कन ज़रूर पड़े होंगे। तो यहाँ पे पानी की अगर ढक्कन लेंगे तो सही नहीं रहेगा उतना, अगर आपके पास कोल्ड ड्रिंक की हो तो सबसे बेस्ट है। अब लेना है इस तरीके से, उसके बाद में हमें लेना है डबल साइडेड टेप। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ इसको लगाना कैसे है और यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पर मैं कट कर ले रही हूँ, बस छोटे छोटे से टुकड़े कट करने हैं, बहुत ज़्यादा की नीड नहीं होती है, जितना बड़ा ढक्कन है बस उतना की ही नीड होती है। तो मैं यहाँ पर देखिए कट कर लिया मैंने और मैं इसको लगा दूँगी निकाल करके इस तरीके से ढक्कन में, या फिर आप इसे डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हो इस तरीके से। और ये देखिए इस तरीके से ढक्कन को आपको लगा देना है। चलिए दूसरी तरफ भी लगा करके दिखा देते हैं आपको। तो ये देखिए इस तरीके से आप लगाइए और उसके बाद में इस तरीके से ढक्कन को लगा दीजिए। अब ये आपका एक कवर करने के लिए बहुत ही बढ़िया सा बन गया है। तो अब क्या करना है, उठाना अपना गार्बेज बैग और इस तरीके से इसको फंसा देना है। ये देखिए ऐसे जब आप फंसा देंगे, मेरा तो ये जो पॉलीथीन में लगा रही हूँ बहुत छोटा है, फिर भी मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ क्योंकि मैं अब गार्बेज बैग उठाना नहीं चाहती थी कि जा कर के उठा कर के ले आऊँ। तो बस इस तरीके से, लेकिन देखिए इसको भी मैं लगा कर दिखा रही हूँ कितनी बढ़िया तरीके से ये लग गया है। अब आप देख सकते हो, आप कुछ भी इसमें कूड़ा डालोगे तो वो गिरेगा नहीं। तो चलिए जो भी मेरे आसपास है मैं उसको अभी डाल करके आपको दिखाऊंगी। दोनों तरफ ये बढ़िया तरीके से फंस गया देखिए। और अब आप इसमें कुछ भी डालिए तो देखिए जो भी आप डाल देंगे, कुछ भी डालिए, चाहे इतना सामान डालिए, गिरने वाला नहीं है। तो ज़रूर इसको ट्राई करिएगा जब भी आपको लगे कि वाकई में ये काम का टिप है, पसंद आए तो इसको यूज करके मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि वाकई में आपके लिए यूज़फुल टिप थी या नहीं थी। क्योंकि जब आप लोग मुझे कमेंट करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है कुछ नया लाने को, कुछ नया करने को।
फ्रेंड, आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करूंगी, मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तो आज की वीडियो में आपकी, आपके लिए सबसे यूज़फुल टिप कौन सी लगी मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, आप कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हो ये भी मुझे ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.